હલો, નમસ્તે, કેમ છો વિદ્યાર્થી મિત્રો? મજામાં? હમ આપણે यातायात के साधनों और फूलों के नाम की सूची बनाई थी अगले दिन। अब हम चित्र कहानी पढ़ते हैं आज। चित्र द्वारा कहानी पढ़ते हैं। रामू नाम के चरवाहा रामनगर नाम के गांव में रहता था। वहां रोज सुबह अपनी भेड़ बकरियां लेकर गांव के बाहर जंगल में चराने जा रहा था। हर रोज की तरह रामू अपनी भेड़ बकरियों को लेकर जंगल में गया। दोपहर के वक्त वहां अकेला था। जंगल सुनसान हो गया था, कोई दिखाई दे रहा नहीं था। उसने बैठे बैठे सोचा, आज गांव वालों का मजाक उड़ाया जाए। उसने खड़े होकर चिल्लाने का शुरू किया, बाघ आया, बाघ आया, बचाओ बचाओ। रामू की चिल्लाने की आवाज सुनकर आसपास के खेत में से गांव के लोग जंगल में आ गए। उनके हाथ में हथियार थे। उन्होंने रामू को पूछा, तू चिल्ला रहा था कि बाघ आया, बाघ आया, बाघ कहाँ पर है? रामू जोर जोर से हंसने लगा, हा हा हा। उसने कहा, अरे मैं तो मजाक कर रहा था, यहाँ तो कोई बाघ नहीं आया, मैं तो सिर्फ आपको उल्लू बनाना चाहता था। गांव के लोगों ने रामू को खरी खोटी सुनाई। गुस्से होकर वे वापस चले गए। कुछ दिनों बाद शाम का वक्त था। रामू को रामू भेड़ बकरियां लेकर जंगल में तो थे। उसने उस दिन रामू की भेड़ बकरियां चारा चर रही थी। उसी वक्त एक भयानक बाघ वहां कूद पड़ा। उसने भेड़ बकरियों पर हमला कर दिया। रामू तो घबरा गया। उसने जोर जोर से चिल्लाना शुरू किया, बचाओ बचाओ, बाघ आया, बाघ आया। रामू तो घबरा कर पेड़ पर चढ़ गया। गांव वालों ने उसकी चिल्लाने की आवाज सुनी, लेकिन कोई भी गांव वाले वहां नहीं आए। उसने सबने सोचा कि रामू को मजाक करने की आदत है, इसलिए आज हम नहीं जाए। बाघ सारी भेड़ भेड़ बकरिया को खाकर चला गया और एक भेड़ को लेकर चला गया। रामू देखता ही रह गया। रामू की झूठ बोलने की आदत रामू को भुगतनी पड़ी। झूठ बोलना बच्चों बुरी आदत है। झूठ बोलना नहीं चाहिए। झूठ बोलने का परिणाम अच्छा नहीं होता, इसलिए हमें कभी झूठ बोलना नहीं चाहिए, सच ही बोलना चाहिए। नमस्ते।